RRC group D exam 2022। अभी जो आप लोग ये लिस्ट देख रहे हो ना, जो कितने नंबर की लिस्ट है आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होगे, ये है आप लोगों का यहाँ पर 14 नंबर की लिस्ट है। आप लोग यहाँ पे देखना, मैंने गोला लगाया है जहाँ पे आप लोग 14 नंबर की, 14 पेज की ये लिस्ट है। और ये यहाँ पर आप लोगों का पूरा का पूरा जो लिस्ट है यह है आप लोगों का डीवी का लिस्ट है। और डीवी की लिस्ट का किसका है, यह है आप लोगों का 2018 का हुबली का RRC ग्रुप डी एग्जाम 2000 हुबली का, और ये डीवी 2018 और document Verification से संबंधित जो भी यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं, यानी कि फाइनल जो कट ऑफ निकली है यहाँ पे ग्रुप डी की, फाइनल कट ऑफ निकली है ना ग्रुप डी की, जो फाइनल कट ऑफ वो कब निकलती है आप लोगों के यहाँ पे, फाइनल कट ऑफ निकलती है आप लोगों का पीईटी के बाद में, फिजिकल हो जाने के बाद में जो फाइनल कट ऑफ आती है कितनी आई है यहाँ पे, जो ये फाइनल कट ऑफ है ना, ये फाइनल कट ऑफ आप लोगों के पीईटी हो जाएगी ना, आप लोगों का फिजिकल हो जाएगा ना, तब ये फाइनल कट ऑफ आएगी। और ये फाइनल कट ऑफ आप लोगों का वन रेशो वन रेशो के अंतर्गत इसमें स्टूडेंट को बुलाया जाएगा। कहने का मतलब है अगर आप लोग इस लिस्ट को ध्यान से देखो तो इस लिस्ट में टोटल कैंडिडेट की संख्या कितनी है यहाँ पे डीवी के लिए, टोटल कैंडिडेट के लिए संख्या कितनी है डीवी के लिए देख लेते हैं एक बार लास्ट में ले जाके। टोटल कैंडिडेट की संख्या आप लोग देखोगे यहाँ पे आरआरबी ने यहाँ पे लिखा है टोटल कैंडिडेट 2610 ओनली, यानी कि आप लोगों का 2610 स्टूडेंट के 2610 स्टूडेंट है। और 2610 स्टूडेंट को ये जो स्टूडेंट है ना वन रेशो वन रेशो के अंतर्गत है। वन रेशो वन रेशो का मतलब है आप लोगों का जितना वैकेंसी है, वैकेंसी अगर आप लोगों का 20 है तो 20 लड़कों को ही बुलाया जाएगा डीवी के लिए। डीवी के लिए ऐसा नहीं है 3 गुना, जैसे फिजिकल के लिए 3 गुना बुला रहे हैं ऐसे डीवी के लिए नहीं बुलाएंगे, आप लोगों के वन रेशो वन रेशो के अंतर्गत बुलाएंगे। और जो बच्चे यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएंगे उनके साथ में रेलवे क्या करेगा, मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे अभी इसी वीडियो में बता दूंगा। ये सिर्फ मुझे आप लोगों को इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि अब जब आप लोगों का डीवी होगा ना, document Verification होगा ना, तो इस तरह से आप लोगों का लिस्ट आएगी। कहने का मतलब मेरा है। और डीवी के लिए जो आप लोगों के डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, document Verification के लिए जो डीवी होने वाले हैं आप लोगों के डीवी में कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, यानी कि आप लोगों का जो कटा हुआ, जो आप लोगों का कटा हुआ इस तरह से एडमिट कार्ड होता है ना, जिसमें कैंची का सा निशान होता है, इस तरह से कैंची का निशान होता है, ये अधूरा यानी कटा हुआ एडमिट कार्ड। यदि आप लोगों ने सी बी टी वन दिया ना ग्रुप डी का, सी बी टी वन दिया है ग्रुप डी का, ग्रुप डी का जो सी बी टी एग्जाम दिया था, जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्जाम दिया था, उसका आप लोगों का कटा हुआ एक एडमिट कार्ड होगा वो भी चाहिए। और जो पी ई टी है फिजिकल के लिए जो एडमिट कार्ड चाहिए वो चाहिए। अगर ये नहीं होंगे तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, क्या डीवी से बाहर निकाल दिया जाएगा। वो सारे का सारा जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने वाला हूं। जो भी आप लोगों का यहाँ पे क्यूरीज है RRC ग्रुप डी एग्जाम 2022 से संबंधित, जो भी आप लोगों के document Verification होना है उससे उससे सारी संबंधित पूरा का पूरा आप लोगों के कहने का मतलब है ए टू जेड जानकारी देने वाला हूं आप लोगों का डीवी से संबंधित जो भी ए टू जेड जानकारी है उसे मैं देने वाला हूं। और वो भी आप लोगों को यहाँ पे ऑफिशियल नोटिस दिखा के वो सारा का सारा जानकारी आप सब लोगों के सामने रखने वाला हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
और आराम से समझने की कोशिश करते हैं आखिरकार डीवी के लिए डीवी में कितना खतरा कितना खतरा है। अगर हम लोग डीवी में गलती से हमारे document Verification कराने जा रहे हो और हमारे डीवी कोई चुरा ले, कोई डीवी चुरा ले या घर में आग लग जाए, डीवी खराब हो जाए, कागज़ खराब हो जाए, तो उस समय क्या रेलवे हमारे लिए टाइम निकाल निकाल देगा? क्या करना है, क्या कितना खतरा है डीवी के लिए, क्या कुछ परेशानी है, वो सारा कुछ इस वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा। तो सबसे पहले आप लोग ये पॉइंट देखो, जैसे आप लोग ग्रुप डी का नोटिफिकेशन डाउनलोड करते डाउनलोड करते हो तो चौदह पॉइंट तीन नंबर पर आप लोगों को ये वाला लाइन लिखा मिल जाएगा, document verification and and empanelling of candidate. यानी कि जब document Verification के लिए यहाँ पे जो पैनल बनाया जाएगा ना रेलवे के द्वारा, तो रेलवे खुद बोल रहा है कि यहाँ पे तीन कंडीशन फॉलो होगी, पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन एंड यहाँ पर आप लोगों का तीसरी कंडीशन। ये जो तीन कंडीशन है ना, बाकी दो कंडीशन आप लोग देख लेना, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। जो तीनों कंडीशन है आप लोगों की, पहली, दूसरी और तीसरी, ये तीनों कंडीशन को आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़ोगे तो इन्होंने क्या लिख रखा है यहाँ पे, based on the performance of candidate in CBT subject they are qualify in PET, यानी कि आप लोग क्वालिफाई कर जाओगे पीईटी तो आप लोगों को डीवी के लिए कॉल करेगा, बिल्कुल सही लाइन है यहाँ पे। दूसरा जो आप लोगों का दूसरा है, the candidate additional the these additional candidate will however will be however be considered for empanelment only if there is a shortfall। यानी कहने का मतलब है दूसरा जो पॉइंट है यहाँ पे आप लोगों का दूसरा पॉइंट है, कोई भी बंदा हो यहाँ पे, जैसे यहाँ पे मैं कोई भी बंदा हो यहाँ पे डीवी में सेलेक्ट नहीं होता है तो उसको मेरिट को डाउन किया जाएगा। यानी कहने का मतलब आप लोगों को यहाँ पे कोई बच्चा डीवी में यहाँ पे रिजेक्ट हो गया है, डीवी में यहाँ पे आप वन रेशियो वन रेशियो के अंदर बुलाया और डीवी में रिजेक्ट हो गया, उसे यहाँ पे सेकंड डीवी थर्ड डीवी करके यहाँ पे बुलाया जाएगा और वो भी मेरिट को डाउन करके बुलाया जाएगा। और तीसरा कैंडिडेट ये है, तीसरा तीसरा जो तीसरा है इनकेस, ये तीसरा जो है ना, तीसरा ये वाला है आप लोगों का यहाँ पे, जो पहला तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा जो तीसरा आप लोगों का कैसा है, तीसरा ये वाला कैसा है, ए और बी दो कैंडिडेट है, ए के ए के जो मार्क्स हैं, ए के जो मार्क्स हैं, ए के मार्क्स हैं यहाँ पे वो आना सेम सेम आ गए, नंबर सेम आ गए, इसके भी सेम आ गए, इसके भी सेम आ गए। तो इसमें से सिलेक्शन किसको होगा, इसका इस, तो इसका सिलेक्शन करने के लिए बोर्ड क्या देखेगा, एज देखेगा, जिसकी एज ज़्यादा है तो उसको यहाँ पे वरीयता दी जाएगी, और एज भी समान हुई, एज भी उनकी सेम हुई तो उसके बाद में जो एज वो देखेगा वो अल्फ़ाबेटिकल आप लोगों का ऑर्डर देखेगा, आप लोगों का नाम का अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर देखेगा। तो ये दोनों ये दोनों तीनों जानकारी थी जो मुझे आप लोगों को बतानी थी। अब आइए फटाफट आप लोगों का डीवी की मैं आप लोगों को डॉक्यूमेंट बता देता हूँ, आप लोगों को डीवी डीवी कौन कौन से लेके जाना है, तो इसमें मैं फटाफट आप लोगों को बताने की कोशिश करता हूँ। जो भी आप लोगों को डीवी ले जाने हैं उसे मैं यहाँ पे आप लोगों का सामने सही तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ। तो डीवी आप लोगों का यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये रहा आप लोगों का अट्ठारह पॉइंट जीरो नंबर पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे अट्ठारह पॉइंट जीरो नंबर पे आप लोग यहाँ पे अट्ठारह पॉइंट जीरो नंबर पे देखो verification of original document in format of certificate. तो आइए देख लेते हैं यहाँ पे आप लोगों का जो पहला पॉइंट है आप लोगों का क्या है, इनको तो यहाँ पे छोड़ते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट करते हैं पहला पॉइंट यहाँ से। तो यहाँ पे आप लोग पढ़ते हैं RRC ग्रुप डी एग्जाम 2022 के लिए जो डॉक्यूमेंट की जरूरत है, यहाँ से देखो आप लोग, document to be brought brought by candidate in original for DV के लिए आर इंडिकेटेड. जो पॉइंट है ये पॉइंट है, फटाफट डिस्कस करते हैं। जो पहला पॉइंट है आप लोगों का, पहला पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट को आप लोग ध्यान से सुनो। आप लोगों को दसवीं की अंकतालिका चाहिए, दसवीं की अंकतालिका के लिए R R R C R R B board इसलिए मांगता है आप लोगों को यहाँ पे दसवीं की अंकतालिका। उसमें क्या दिखता है आप लोगों को यहाँ पे, मदर्स नेम, फादर्स नेम सही है क्या नहीं, उसकी नेम की स्पेलिंग सही है, आपके नेम की स्पेलिंग सही है, डेट ऑफ बर्थ आप लोगों की सही है, मिलाता है फॉर्म से। यानी कि आप लोगों का दसवीं की अंकतालिका जिसे हाई स्कूल की अंकतालिका या सेकेंडरी सेकेंडरी यहाँ पे आप लोगों का अंकतालिका बोलते हैं। तो आप लोगों को दसवीं की अंकतालिका चाहिए यानी टेंथ की अंकतालिका चाहिए। दूसरा जो है, दूसरा जो दूसरा पॉइंट है ना, दूसरा पॉइंट उनके लिए है जिन्होंने अप्रेंटिस से ग्रुप डी का फॉर्म डाला है, अप्रेंटिस से ग्रुप डी का फॉर्म डाला है तो उनको सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, जो भी उनका सर्टिफिकेट है एनसीवीटी दिखाना पड़ेगा उनको, एन एस सी वी टी जो भी सर्टिफिकेट है उनको वहाँ पे दिखाना पड़ेगा। अगर नहीं हो गया आप लोगों को यहाँ पे तो आप लोगों को अप्रेंटिस से अलग कर दिया जाएगा यहाँ पे। तीसरा जो तीसरा है यहाँ पे आप लोगों को एस सी और एस टी, एस सी और एस टी के लिए यहाँ पे आप लोगों को एन एक्स वन के अकॉर्डिंग आप लोगों को यहाँ पे सर्टिफिकेट दिखाने पड़ेगा। और एन एक्स वन क्या होता है, एन एक्स वन क्या होता है, एन एक्स वन वो फॉर्मेट है जहाँ पे आप लोगों को एस सी और एस टी के जो फॉर्मेट है ना, मैं दिखा देता हूँ। ये आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करोगे इस नोटिफिकेशन में तो नीचे आप लोगों को एन एक्स आप लोगों को एन एक्स दिखाई देगा, एन एक्स ये रहा आप लोगों को एन एक्स फर्स्ट दिखाई देगा आप लोगों को यहाँ पे, ये रहा आप लोगों का एन एक्स फर्स्ट। जो एन एक्स फर्स्ट है ना, ये किसके लिए है, एन एक्स फर्स्ट आप लोगों का एन एक्स जो फर्स्ट है ना आप लोगों का फॉर्मेट ऑफ कास्ट सर्टिफिकेट, और ये caste certificate, caste set C C caste certificate, और ये एस सी एस टी के लिए जो एस सी एस टी का जो कैंडिडेट है वो एन एक्स फर्स्ट के अकॉर्डिंग कास्ट सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा। इस तरह से आप लोगों को कास्ट सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा, इस तरह से देख लो भाई, ये कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों को पूरा बनाना पड़ेगा। यहाँ तक आप लोगों को ये पूरा का पूरा कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों को बनाना पड़ेगा, ये पूरा का पूरा ये कास्ट सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा। अब चलते हैं आप लोगों का और आगे का पॉइंट क्या है, तो और आप लोगों का आगे के पॉइंट है जो आप लोगों का जो भी है यहाँ पे देख लेते हैं। आगे जो भी पॉइंट है आप लोगों का यहाँ पे बंदा यहाँ पे ये आप लोगों का अट्ठारह हो गया, ये आप लोगों का तो ए यहाँ पे हो गया आप लोगों का नीचे। इस तरह से मैं आप लोगों को जब भी तो आप लोगों को एन एक्स वन नहीं दिखा नहीं दिखा नहीं देते, क्योंकि नोटिफिकेशन ये फिर डाउनलोडिंग नहीं होता है, दोबारा रिकवर करना पड़ता है इसको। यहाँ से मैं आप लोग आप लोगों को डायरेक्ट यहाँ पे बोल दूंगा एन एक्स वन बोल दूंगा डायरेक्ट यहाँ पे, तो आप लोग समझ जाना यहाँ पे। ये पहला मैंने दिखा दिया। तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे और कौन कौन से हैं यहाँ पे आप लोगों का। दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट हो गया, तीसरा पॉइंट हो गया, तीसरा पॉइंट हो गया, चौथा पॉइंट देख लेते हैं यहाँ पर। चौथा पॉइंट क्या है, OBC, OBC non creamy layer certificate annexure second, जो भी ओबीसी का कैंडिडेट है उसे एनेक्सर सेकंड के अकॉर्डिंग वहाँ पे उसको कास्ट सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा। और जो कास्ट सर्टिफिकेट है आप लोगों को यहाँ पे डीवी की डेट से पहले होना चाहिए। डीवी की डेट से पहले हुआ तो समझो आप लोगों का काम हो जाएगा, कोई टेंशन करने की जरूरत नहीं है। जो पांचों पॉइंट आप लोगों का non creamy layer declaration of OBC, जो ओबीसी के अंदर दो होती है ना यहाँ पे, एक तो सीएल होती है, क्रिमिलियर होता है, एक तो सीएल होता है, क्लीम, क्री, क्री, नॉन क्रिमिलियर होता है और एक क्रिमिलियर होता है। तो नॉन क्रिमिलियर के लिए यहाँ पे लिए आप लोगों को annexure second A, annexure second A के अकॉर्डिंग आप लोगों को डिक्लेरेशन का फॉर्म बनाना पड़ेगा। छठा पॉइंट है आप लोगों को यहाँ पे, जो छठा पॉइंट है आप लोगों को यहाँ पे income, income and asset certificate किसके लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए। जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है आप लोगों को यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट आप लोगों को जो इनकम का सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा वो एनेक्सर थर्ड के अकॉर्डिंग दिखाना पड़ेगा आप लोगों को यहाँ पे। अब वो वहाँ पे आप लोग जैसे एनेक्सर थर्ड का परफॉर्म देखोगे ना आप लोग परफॉर्मा, तो वहाँ पे आप लोगों को पता लग जाएगा क्या क्या मांग रहे हैं वहाँ पे। सातों पॉइंट देख लेते हैं। सातों पॉइंट आप लोगों का वही है, सातों पॉइंट आप लोगों का ईबीसी से संबंधित है। जो ईबीसी कैटेगरी है ना, ईबीसी, उसके लिए बताया गया है यहाँ पे इन इनकम सर्टिफिकेट बताया गया है यहाँ पे एनेक्सर थर्ड के अकॉर्डिंग बनाना पड़ेगा आप लोगों को यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं आठवां, आठवां पॉइंट क्या है। आठवां पॉइंट आप लोगों को माइनॉरिटी कम्युनिटी, यानी कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी होती है ना वो कौन सी होती है यहाँ पे आप लोगों का मुस्लिम, सिख, जो भी आप लोगों को यहाँ पे उनके लिए आप लोगों को डिक्लेरेशन का फॉर्म दिखाना पड़ेगा। नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर जो भी किसके अकॉर्डिंग दिखाना पड़ेगा, एनेक्सर फोर्थ के अकॉर्डिंग यहाँ पे परफॉर्म के दिखाना पड़ेगा। नौवां पॉइंट की बात कर लेते हैं यहाँ पे। नौवां पॉइंट जो आप लोगों का नौवां पॉइंट है किसके लिए है, ये आप लोगों का एक्स सर्विसमैन दिखा, एक्स सर्विसमैन के लिए ये वाला डिस्चार्ज का आप लोगों को सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। पहले आप लोग कहाँ पर जॉब करते थे, कहाँ पे क्या थी। और दसवां पॉइंट आप लोगों को मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। किसको दिखाना पड़ेगा, P W B D candidate को यहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। और किसके एज, एज एप्लीकेबल कोई भी आप लोगों का एन एक्स वी ओ या एन एक्स आप, आप, N X C O, N X N X B O, N X O, इनमें से आप लोगों को दिखाना पड़ेगा। ग्यारहवा आप लोगों को ले जाना पड़ेगा दिखाना क्या। ग्यारहवा आप लोगों को सेल्फ डिक्लेरेशन एक्स सर्विसमैन को देना पड़ेगा एन एक्स सेवन्थ के अकॉर्डिंग, जो कि आप लोगों का एक्स सर्विसमैन के लिए बारह पॉइंट एन ओ सी देना पड़ेगा। कहाँ पे करंट, करंट एम्प्लॉय में कहाँ पे हो आप लोगों को यहाँ पे एन ओ सी देना पड़ेगा। तेरह पॉइंट है यहाँ पे, वो तेरह पॉइंट इतना खास नहीं है, अपने अपने काम का नहीं है। चौदह पॉइंट है आप लोगों का यहाँ पे, चौदह पॉइंट है आप लोगों का जो नॉर्मल यहाँ पे स्टूडेंट है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हो गए जहाँ पे फॉर्मल चेंज ऑफ नेम, यानी कि जिनके भी नाम में गलती हुई है, जैसे नाम में गलती हो गई है, मीना, मीना, मीना राम है, राम मीना लिख दिया, कुछ भी नाम में गलती हुई है, कुछ भी नाम में गलती हो रहा है आप लोगों को यहाँ पे, तो आप लोगों को यहाँ पे एक एफिडेविट बनवाना पड़ेगा और वह एफिडेविट आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो। इस नोटिफिकेशन का पैरा, पैरा, पैरा 1.7 आप लोग पॉइंट पढ़ना इस नोटिफिकेशन का, आप लोगों को यहाँ पे पता लग जाएगा कि आप लोगों का जब नाम में गलती होता है आप लोगों को एक एफिडेविट जो आप लोगों का शपथ पत्र होता है वो बनवाना पड़ता है। यहाँ पे आप लोगों को पता लग जाएगा जब आप लोग पैरा 1.7 पढ़ रहे तब। पंद्रहवा है जो रिसिप्ट आप लोगों को, जो आप लोगों ने एस बी आई से चालान कटवाया था ना, उसका ऑफलाइन का जो रिसिप्ट है वो चाहिए आप लोगों को यहाँ पे, और नहीं है।
नहीं, ये तो आप लोग यहाँ पे जो भी आप लोगों का एफिडेविट होता है ना वो बनवाना पड़ता है, कोई चीज़ नहीं होती। तो यहाँ पे सोलवा आप लोगों का सोलवा है self certification by the transfer, जो ट्रांसजेंडर होता है ना वो यहाँ पे उसको सेल्फ सर्टिफिकेट चाहिए वहाँ पे, ये अपना काम का नहीं है। ये ऐसी तो नॉर्मल जम्मू कश्मीर से हो तो आप लोगों को डोमिसाइल सर्टिफिकेट चाहिए। अट्ठारहवा पॉइंट है यहाँ पे certificate eligibility issue by the government page, ये भी काम का नहीं है अपने। तो उन्नीसवा है, उन्नीसवा पॉइंट है यहाँ पे डिक्रीज, ये डिवोर्स से संबंधित है, ये ये तो आप लोग यहाँ पे खुद पढ़ लेना। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो वहाँ पे अभी मैं बता दूंगा आप लोगों को, यहाँ पे जो भी है दोबारा से बता दूंगा आप लोगों को। डेथ सर्टिफिकेट यहाँ पे कोई भी विधवा महिला है उसका यहाँ पे पति का लिए डेथ सर्टिफिकेट, ये एक्स सर्विसमैन के लिए, इस तरह से आप लोगों के डॉक्यूमेंट है। कहने का मतलब है जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है ना वो सिर्फ मैं यहाँ पे एक लाइन में बोल सकता हूँ आप लोगों को, यहाँ पे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे कोई नॉर्मल स्टूडेंट है, general OBC S C S T से नॉर्मल स्टूडेंट है, दसवीं की अंक तालिका ले जाओ और एस सी एस टी से तो ये ले जाओ फॉर्म में, और ये जो भी है यहाँ पर सर्टिफिकेट ले जाओ, हो जाएगा आराम से काम। और एन टी पी सी में भी इस, इस तरह से किया था। बाकी इतना सारा कुछ भी झमेला नहीं होता, आप लोग अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो भी लिख रखा है ना यहाँ पे वो ले जाओ, ज़्यादा आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और कोई प्रॉब्लम आएगी तो ऐसा नहीं है वो डीवी में यहाँ पे रिजेक्ट कर देंगे। डीवी के लिए आप लोगों को समय देते हैं, और कोई ऐसा ऐसा कोई डीवी मान लो डीवी में कुछ कमी रह गई तो वहाँ पे आप लोगों को समय मान लो तो समय भी दे देंगे, आप लोग सब कुछ दे देंगे आप लोगों को। बस आप लोगों को यहाँ पे मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है ना तो किसी का माइक लाइन नहीं है जिसको हटा देगा, वो हटा ही नहीं सकता। वैसे आप लोग मेरिट लिस्ट में नाम लिया हो डीवी तो आप लोग आप लोगों का आराम से हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम करने की जरूरत नहीं है, डीवी में बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये था आज का वीडियो, I hope यहाँ पर आप लोग समझ पाए होंगे document Verification से संबंधित। आप लोग अपनी कैटेगरी वाइज देख लेना क्या क्या लेके जाना है, जनरल को क्या लेके जाना है, ओबीसी क्या है, ईडब्ल्यूएस क्या है, कौन सा सर्टिफिकेट कौन सा सर्टिफिकेट किस पर फॉर्म में ले जाना ले जाना है, वो सब आप लोग इस वीडियो में देख सकते हो, जैसा कि मैंने बताने की कोशिश करी है। अब मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, और कोई डाउट हो तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं वहीं पर आप लोगों को रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में।